जय भीम, जय मूल निवासी। मैं शैला, MNT news network में आप सभी का स्वागत है। बालाघाट मध्य प्रदेश का महत्वपूर्ण लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है। मध्य प्रदेश के दक्षिण पूर्व क्षेत्र में फैला यह इलाका शांत और बेहद सुंदर है। सातपुड़ा पर्वतमाला के किनारे पर होने के कारण यह प्रकृति पूरी सुंदरता के साथ फैली है। इसका 50% भूभाग वनों से भरा हुआ है। इस इलाके से महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ प्रदेश की सीमाएं जुड़ती है। बालाघाट लोकसभा क्षेत्र से people's party of India democratic के अधिकृत प्रत्याशी राजेंद्र बाबू ढोके चुनाव मैदान में है। यह 29 अप्रैल को चौथे चरण में मतदान होगा, जिसके मद्देनजर MNT news network के सदन से संसद तक इस विशेष कार्यक्रम के जरिए हमारे संवाददाता मनीष अहिरवार ने खास बातचीत की। इस वक्त प्रत्याशी ढोके जी ने कहा कि संविधान को पूर्ण रूप से लागू करना ही हमारी पार्टी का मुख्य मेन्युफेस्टो है। आइए देखते हैं ये खास मुलाकात।
जय भीम, जय मूल निवासी। मैं मनीष अहिरवार, MNT news network में आपका स्वागत है। आज जानते हैं हम मध्य प्रदेश लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र 15 के बालाघाट से people's party of India democratic के अधिकृत उम्मीदवार बाबू राजेंद्र ढोके जी। सर, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि आप सामाजिक कार्य करते हुए आप राजनीतिक क्षेत्र में कैसे आए?
सर्वप्रथम मैं आज देशवासियों को मंगल कामनाएं देना चाहूँगा, इसलिए कि आज 11 अप्रैल है और राष्ट्रपिता महात्मा फुले जी का जन्मदिन है, जिन्होंने सामाजिक क्रांति का शंखनाद किया था और उसी सामाजिक क्रांति के अंतर्गत ही मैं जुड़ा हुआ हूँ। People's party of India democratic को ज्वाइन करने के पूर्व मैं शासकीय सेवा में था। शासकीय सेवा में रहते हुए जो संगठन रहे हैं उन संगठनों में मैं विभिन्न पदों पर रहा, यथा Mulnivasi Sangh, मूल निवासी कर्मचारी कल्याण महासंघ। सेवानिवृत्त होने के पश्चात मैं इस राजनीतिक क्षेत्र में प्रवेश किया है और people's party of India democratic से जब मुझे आदेश हुआ कि LOKSABHA CHUNAV 2019 में आपको चुनाव लड़ना है, तो मैंने पार्टी के आदेश को स्वीकार किया।
सर, आपकी पार्टी जो है people's party of India democratic, उसका मेन्युफेस्टो क्या है?
देखिएगा, मेन्युफेस्टो हमारा जो बना है वह समग्र रूप से संविधान पर आधारित है और मैं यह कहना चाहूँगा कि people's party of India democratic जिस उद्देश्य को लेकर चुनाव मैदान में उतरी है, वह उद्देश्य है भारतीय संविधान का सम्मान, सुरक्षा और संवर्धन। जहां हम भारतीय संविधान की बात करते हैं तो मैं ऐसा मानता हूं कि ऐसा कोई विषय शेष नहीं रह जाता है जिस पर हम अलग से चर्चा करें। जहां तक भारतीय संविधान के सम्मान की बात है, सम्मान का अर्थ यह नहीं कि केवल हम किसी आराधना से या प्रार्थना से उसे जोड़ें। सम्मान का आशय है संविधान में जो प्रावधान किए गए हैं, क्या उसके अनुरूप विगत 70 वर्षों में जो सरकारें बनी हैं उन्होंने कार्य किया है? तो मैं देखता हूं कि उसमें प्रश्नवाचक चिन्ह लगता है। मैं बात कह रहा था भारतीय संविधान के सम्मान की, तो मैं एक उदाहरण देना चाहूँगा। भारतीय संविधान में पिछड़ी जातियों के नागरिकों के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान है। प्रतिनिधित्व को प्राप्त करने के लिए आरक्षण का प्रावधान है। वह आरक्षण अन्य पिछड़ा वर्ग की जो जातियां हैं उनको आज़ादी के 42 वर्षों तक वंचित रखा गया। संविधान में प्रावधान तो था, फिर सरकारों ने क्यों नहीं दिया, ये प्रश्न खड़ा होता है।
अच्छा, अगर आपकी पार्टी अगर सत्ता में आती है या आप बालाघाट लोकसभा क्षेत्र से सांसद चुनकर जाते हैं, तो आप अपने समाज की बेहतरी के लिए और अपने लोगों की बेहतरी के लिए क्या कदम उठाने वाले हैं?
संविधान के दायरे के अंतर्गत संविधान में जो प्रावधान है पिछड़े वर्ग के नागरिकों के उत्थान के लिए, उनके उन्नति के लिए, हम उन पर ज़्यादा ध्यान देंगे और हम यह प्रयास करेंगे कि संविधान में जो प्रावधान किए गए हैं उनको 100% लागू किया जाए। यदि लागू नहीं करते हैं तो हम संघर्ष करेंगे।
और यदि हमें अवसर मिलता है कार्य करने का, तो संविधान में जो प्रावधान हैं उनको 100% लागू करने का हम प्रयास करेंगे, लागू कराएंगे।
तो सर, हम बात कर रहे थे कांग्रेस का और भाजपा का जो घोषणा पत्र है उनमें रोजगार को लेकर कोई मजबूती से कोई बात नहीं की गई है कि हाँ हम इतने रोजगार इस तरीके से देंगे। अगर आप यहाँ से चुनकर जाएंगे, आपकी पार्टी सत्ता में आती है, तो आप युवाओं को रोजगार किस तरीके से मुहैया कराएंगे या उनके लिए कोई ऐसी योजना ठोस बनाएंगे जिससे कि ये समस्या दूर हो सके?
देखिए, किन पार्टियों का क्या घोषणा पत्र है, मैं उसकी गहराई में नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन मैं इतना अवश्य कहूँगा कि अब तक की सरकारों के जो घोषणा पत्र जारी हुए हैं, यदि मैं उसको सरल शब्द में कहूँ तो वह लालीपाप है। विगत चुनाव का हमें यह अनुभव है और लोकसभा क्षेत्र के निर्वाचकों से मैं विनम्र अपील करना चाहूँगा कि जिन्होंने यह आश्वासन दिया कि मैं 15 लाख रुपए आपके खाते में भेजूंगा, और जब यह सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि चुनाव के दौरान ऐसी बहुत सारी बातें कह दी जाती हैं, यह एक जुमला था।
कांग्रेस ने भी 72,000 की बात कही है।
अब वर्तमान में जिन दलों के लोगों ने ऐसी बात कही है, कदाचित उनको ये लगा कि पहले हमने जिन निर्वाचकों को ठगा है शायद हम भी ठग लें। ये ठगी प्रथा हमारे संविधान में नहीं है। इसका अर्थ है कि संविधान का ये सम्मान नहीं करते हैं। जहां तक सवाल है नौकरियों का, तो मेरा ये मानना है कि ये जो निजीकरण हो रहा है यह घातक है। हम चाहेंगे कि जो शासकीय सेवाएं हैं वो उसका राष्ट्रीयकरण हो। राष्ट्रीयकरण का आशय मेरा यह है कि ये जो अनुबंध की प्रथाएं चली हुई हैं, कहीं कहीं पर अनुबंध के आधार पर रख लिया जाता है।
तो हम शिक्षा की अगर बात करें सर, तो भारत की जो शिक्षा व्यवस्था है उसको लेकर आपकी क्या नीति रहेगी?
मैं ये कहना चाहूँगा कि भारत में जो शिक्षा नीति अब तक जो अपनाई गई है, यह उन पिछड़े वर्ग के नागरिकों के, उन बच्चों के अनुकूल नहीं है। अनुकूल इसलिए नहीं है कि इन्होंने एक तो पाठ्यक्रम दोहरे रखे हैं। हम चाहेंगे कि सारे देश में पाठ्यक्रम एक जैसा हो। दूसरी बात, इन्होंने निजीकरण को ज़्यादा बढ़ावा दिया है और निजीकरण होने के कारण जो बहुसंख्य वर्ग हैं उनके बच्चों को उचित शिक्षा नहीं मिल पाती है। हम देखते हैं कि सरकारी स्कूलों में जो शिक्षा का स्तर है वह निजी स्कूलों की अपेक्षा कम होने के कारण हम देखते हैं कि बच्चों का शिक्षा का स्तर जो गिर रहा है, इसके लिए सरकारें दोषी हैं। शिक्षा नीति में आमूलचूल परिवर्तन की आवश्यकता है।
People's Party of India Democratic को यदि अवसर मिलता है तो पहली बार हमारी जो बात होगी वो यह होगी कि शिक्षा का निजीकरण जो है वो समाप्त किया जाए और शिक्षा का राष्ट्रीयकरण किया जाए। राष्ट्रीयकरण करने से जो आज शिक्षा का स्तर नीचे जा रहा है वह ऊपर लाने में हमें सफलता मिल सकती है। सरकारी स्कूलों में जो परीक्षा पद्धति है वह जो प्राइमरी स्तर पर लागू नहीं की गई है, इसका एक बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ रहा है बच्चों को। हम चाहेंगे कि जिस तरह पूर्व में परीक्षाएं होती थी वो परीक्षाएं पुनः लागू की जाएं। दूसरी बात, सरकारी स्कूलों में जो अनुबंध के आधार पर शिक्षक रखे जाते हैं या अतिथि के रूप में जो शिक्षक रखे जाते हैं, यह प्रथा भी घातक है। शिक्षा देने के लिए जो शिक्षक रखे जाते हैं उनसे केवल शिक्षा का ही कार्य लिया जाना चाहिए, लेकिन हम देखते हैं कि उन शिक्षकों को अनेक कार्यों में लगा दिया जाता है और उसका परिणाम यह होता है कि शिक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो पूरा नहीं होता है। यह ध्यान हमें देने की आवश्यकता है। बच्चों के जो पालक हैं, शासकीय विद्यालय में कितने जाते हैं ये तो मैं नहीं कहता हूँ, लेकिन यह व्यवस्था शासन को देखने की आवश्यकता है, सरकार को देखना है।
आपके चुनाव चिन्ह क्या है सर?
फलों की टोकरी।
अच्छा, आप ऐसा कोई संदेश देना चाहेंगे जो कि आपके लोकसभा क्षेत्र की जो जनता है या देश की जनता की नाम कोई अपील करना चाहेंगे?
देश की जनता से मेरी एक ही अपील है, चुनाव के दौरान वह मतदाता न बने अपितु एक अच्छे निर्वाचक बने, और जब वो निर्वाचक बन जाएंगे तो संसदीय प्रणाली में जो चुनाव प्रणाली है, संसदीय व्यवस्था में जो चुनाव प्रणाली है वो सशक्त होगी।
तो आप देख रहे थे श्री ढोके सर का इंटरव्यू और हम उनसे रूबरू हो रहे थे। तो देखते रहिए MNT news network, Manish Ahirwar.